देश भर के किसान सब्जियों में लगने वाले अनेक प्रकार के कीटों से प्रभावित रहते हैं ये कीट फसल को नश्ट कर किसान की आई को क्षती पहुँचाते हैं किसान इन कीटों की रोक थाम के लिए बहुमूल्य समय तथा पैसा खर्च करते हैं गोभी भारत की सभी भागों में उगाई जाने वाली एक महत्वपूर्ण फसल है गोभी की फसल पत्ता काटने वाले तथा रस चूसक अनेक कीटों से प्रभावित होती है गोभी की फसल का सबसे हानी कारक कीट है जो किसान की आय में भारी नुकसान पहुँचाता है गोभी के एक फसल चक्र में गोभी की एक से लेकर पांच पीडियां तक हो सकती है चूंकि बाजार में उपलब्द कोल भी उत्पाद डी बी एम की सभी अवस्थाओं पर कारगर नहीं है इसलिए डी बी एम की रोगधाम मुश्किल हो जाती है डी बी एम के प्रारंभिक अवस्था का लार्वा बहुत छोटा होता है ये लार्वा पत्तों की निचली सतेह पर सुरंग बनाकर क्षती पहुँचाता है जिस कारण प्रारंभिक अवस्था में होने बाला नुकसान आसानी से नजर नहीं आता यदि डी बी एम का सही समय पर तथा प्रभावी ढंग से नियंत्रण न किया जाए तो ये कीट गोभी की फसल को पूरी तरह से नश्ट कर सकता है डी बी एम ने भारत में मौजोदा मुख्य कीट नाशकों के प्रती सहनशीलता या प्रतीरोधक शमता विकसित कर ली है जिसकारण उपलब्ध कीट नाशकों से डी बी एम का प्रभावी नियंत्रण नहीं हो पा रहा है देश भर के गोभी उगाने वाले किसान डी बी एम के प्रभावी नियंत्रण के लिए असरदार समाधान ढून रहे है लेकिन अब चिंता की बात नहीं है क्यूंकि गोभी उगाने वाले किसान अब चैन की नीन सो सकते हैं क्यूंकि DBM के प्रभावी समाधान के लिए आ गया है एक अनूठा तथा प्रभावी कीट नाशक कीफन कीफन की शक्ती DBM से मुक्ती कीफन एक अनूठा फसल संग्रक्षन उत्पाद है जिसे जापान में अविश्कृत किया गया है और P.I. द्वारा भारत में लाया गया है पिछले पांच दशकों से P.I. के वेज़फ्रू ब्रैंड पर लाखूं किसानों ने विश्वास किया है P.I. हमेशा से नए और उन्नत तक्नीकों से लैस उत्पादों को किसानों के बीच लेकर आती रही है जैसे की और अब कीफन एक अनूठा समाधान विश्वस तर पर कीफन चौधा देशों के लाखों किसानों को उनकी कई महत्वपूर्ण फसलों जैसे की सबजियों में फूल गोभी, पत्ता गोभी, भिंडी, प्याज, कद्दू जाती की फसले, फलियां इत्यादी नकदी फसल, जैसे की कपास, फल, जैसे की आम और अनार में लगने वाले रस चूसने तथा पत्ता काटने वाले कीणों पर प्रभावी रूप से नियंत्रण प्रदान कर रहा है भारत में कीफन के उप्योग और लाभ को सुनिश्चित करने के लिए, पी आई ने अनेक क्रिशी विश्व विद्यालेओं के साथ मिलकर कीफन के तकनीकी परीक्षण किये इन परीक्षणों के आधार पर वैज्ञानिकों और किसानों ने कीफन को गोभी के कीट संग्रक्षण हेतू प्रभावी उत्पाद के रूप में माना है आईए, अब समझते हैं कि कीफन एक अनूठा समाधान क्यूं ही कीफन की श्वसन प्रणाली को प्रभावित करता है, जिससे कीट की कोशिकाओं में उर्जा उत्पादन की प्रक्रिया अवरोधित होती है, जिसके कारण कीट की मृत्य हो जाती है कीफण के अनुठे कारे करने की विधी के कारण कीफण उन कीटों पर भी प्रभावकारी है जो अन्य उपलब्ध कीट नाशकों के प्रति प्रतिरोधक शमता उत्पन्न कर चुके हैं कीफन के संपर्क में आने के बाद कीट फसल को नुकसान पहुँचाना बंद कर देते हैं। नमबर दो, कीफन कीटों की विभिन अवस्थाओं पर कारगर है। जब कीफन कीट एवं अंडों के सीधे संपर्क में आता है, तो अंडों को विक्सित नहीं होने देता है। एवं पतंगे पर भी असरदार सिध होता है। कीफन का प्रयोग कैसे करें। छड़काव करने वाला व्यक्ति सुनिष्चत रूप से सुरक्षात्म कपड़े, जैसे की मास्क और गलव्स पहने और छड़काव के दौरान सुरक्षा उपाय का पालन करें। कीफन का प्रयोग 400 मिली लीटर प्रती एकड की दर से 200 लीटर पानी में मिला कर स्प्रे करें। आम तौर पर 200 लीटर पानी एक एकड में स्प्रे के लिए पर्याप्त है। परंतु पानी की मात्रा फसल की अवस्था के अनुसार बदली जा सकती है। यदि पानी की मात्रा 200 लीटर से अधिक हो, तो कीफन को 2 मिली लीटर प्रती लीटर पानी की दर से प्रयोग करें यदि आप 20 लीटर क्षमता का स्प्रे टैंक उप्योग कर रही हैं, तो पानी के 10 गलास लें और कीफन के 400 मिली लीटर के साथ घोल बना लें चिड़काव के लिए स्प्रे टैंक को साफ पानी से आधा भर लें, अब इस टैंक में कीफन के खोल का एक गलास खोल दें, अब टैंक को 20 लीटर क्षमता तक पानी से भर लें, तथा एक एकड़ के दस्वे भाग में स्प्रे करें क्यूंकि कीफन एक संपर्क में आकर काम करने वाला कीटनाशक है, इसलिए प्रभावशाली परिणाम के लिए गोभी के समस्त पौधे पर छिड़काव जरूरी है, फसल पर पून रूप से कवरिज के लिए कीफन का स्प्रे गोल नौजल से करें, तथा कीफन के साथ सुप स्प्रेडर का प्रयोग करें, प्रभावी नियंत्रण के लिए कीफन का प्रयोग, DBM तथा फसल की आरंभिक वस्थाओं पर किया जाना चाहिए, एक बार पुनह जानने की कोशिश करते हैं कि कीफन असरकारी क्यूं है, एक, कीफन के अनूठे कारे करने की विदे की कारण, कीफन उन कीटों पर भी प्रभावकारी है, जो अन्य उपलब्ध कीट नाशकों के प्रती प्रतिरोधक्षमता उत्पन्न कर चुके हैं, दो, सीधा संपर्क में आने से कीफन, अंडो, लार्वा तथा पतंगे पर अत्यदेक प्रभावी है, तीन, कीफन रस चूसने वाले क जैसे की एफिट्स पर भी प्रभावी है, प्रभावी नियंत्रण के लिए कीफन का प्रयोग, डीबी एम तथा फसल की आरंभिक अवस्था पर, दो मिली लीटर कीफन, प्रती लीटर पानी की दर से करना चाहिए, कीफन का सही समय पर प्रयोग कर, हम गोभी की स्वस्त फस ले सकते हैं।